हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने पार्थिव शिवलिंग यानी कि मिट्टी के शिवलिंग बनाने बताए थे। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि किस प्रकार से आप गौरी की मूर्ति तैयार कर सकते हैं। गौरी का हमें बहुत सारे पूजन में हमें आवश्यकता होती है, जैसे कि महाशिवरात्रि हुई, हरितालिका तीज हुई, या फिर जब भी हम पूजन करते हैं तो गौर गणेश की आवश्यकता होती है, तो आप इस तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक कार्डबोर्ड का नीचे बेस तैयार किया है ताकि मैं मूर्ति को अच्छे से रोटेट कर सकूँ। उसके ऊपर मैंने एक बड़ा गोला रखा है और उसके बाद में छोटा गोला, और उसको देखिए इस तरीके से टूथपिक की मदद से उसे ज्वाइन कर देंगे ताकि मूर्ति हमारी इधर उधर ना खिसके। और इस तरीके से हमने एक शेप तैयार कर ली है। तो यहाँ पर मैं देखिए अब उनके पैर बनाऊंगी और हाथ बनाऊंगी। तो बहुत आसान होता है, आप हल्दी से भी बना सकते हैं, मिट्टी से बना सकते हैं गौरी माँ, और गोबर से भी बनाई जाती हैं। गाय के जो शुद्ध देसी गाय का गोबर होता है उससे भी बनाई जाती हैं गौरी माता। तो गौर गणेश का पूजन हर पूजन में कंपलसरी ही माना जाता है, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। अब जब ये मूर्ति हमारी तैयार हो जाती है तो उसके बाद में हम इनका गमले में, किसी क्यारी में, किसी पवित्र स्थान पर इनका विसर्जन कर सकते हैं। तो ये इको फ्रेंडली भी रहती हैं। तो देखिए इस तरीके से हम, आप चाहें तो दोनों हाथों को जॉइन भी कर सकते हैं एक साथ जोड़ करके, या फिर आप इस तरीके से आशीर्वाद मुद्रा में भी उन्हें कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो बहुत ही सुंदर सी हमारी गौरी माता तैयार होंगी। दोस्तों, जो भी मूर्ति प्रतिमा हम खुद से बनाते हैं तो उसके अंदर हमारी भक्ति भावना होती है, तो बहुत अच्छा लगता है। इस तरीके से आप बनाएं तो आप पूरा शिव परिवार इस तरीके से बना सकते हैं, शिवलिंग बना सकते हैं, गणेश जी बना सकते हैं। गणेश जी की बनाने की जो विधि है वो भी मैंने चैनल पे अपलोड की हुई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने गौरी माता बना ली है। उसके बाद में हम इनकी आइज़ नोज़ लगा देंगे, नोज़ लगा देंगे और आइज़ भी बना देंगे। तो बेहद आसान है, आप चाहें तो इसमें और अच्छे अच्छे से कलर भी कर सकते हैं। तो ये तुरंत भी बनाई जाती हैं, जैसे कि हमें आज पूजन करना है तो पहले दिन बना ली, या फिर आप चाहें तो इसे छाँव में रख करके सुखा भी सकते हैं। जब आप मूर्ति बना रहे हो तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि जो मिट्टी है वो एकदम चिकनी होनी चाहिए। ऐसी मिट्टी आप ले लें, और आप चाहें तो मिट्टी कुम्हार के यहाँ से भी ले सकते हैं या फिर गमले की क्यारी की मिट्टी के से भी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने आर्टिफिशियल आइज़, बहुत सस्ती सी आंखें आती हैं, एक रुपए की ये जोड़ा के हिसाब से ले ली हैं। उससे एकदम से अच्छा सा लुक आ गया है। चुनरी उड़ा देंगे माँ को, तो हमारी गौरा गौरा माता तैयार हो गई हैं पूजा के लिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इस महाशिवरात्रि के पर्व पर गौरी माता आप अवश्य रूप से बनाएँ। ओम नमः शिवाय।